फ्रेंड्स इंडिया में बहुत दिन से population control बील को लेके बात हो रहा है इंडिया में बहुत सारे लोग ऐसा है जिनको लगते है government को जल्दी population control बील लाना चाहिए इंडिया का population को control करने के लिए तो दोस्तो आज मैं इस वीडियो में चायना का example दूँगा और इस वीडियो के बात आप खुद ही decide करेंगे क्या इंडिया को population control बील लाना चाहिए या नहीं दोस्तो यहाँ पर मैं चायना का example इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि चायना का population भी लगवाग इंडिया जैसा ही है और हमेशा इंडिया के साथ चायना के comparison होते आ रहा है friends अपने अगर अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो आभी subscribe करके bell icon प्रेस कीजिए और वीडियो खतम होते ही family और friends के साथ वीडियो को share कीजिए तो आये दोस्तो शुरू करते है दोस्तो 1950 से 1960 के टाइम पे इंडिया का TFR था 6 और चायना का TFR था 6.5 दोस्तो TFR है total fertility rate यानि कि एक ओमेन on an average कितना babies प्रोड्यूस करते है तो 6 और 6.5 दोनों ही बहुत हाई नंबर था और उस समय इंडिया और चायना दोनों के लिए इक population एक बहुत बड़ा मुसिवाध हुआ करता था लेकिन एराउंड 1980 इंडिया और चायना दोनों कांट्री इस population को कांट्रल करने के लिए दो अलाग अलाग रास्ता चुने थे जहाँ पे चायना ने 1980 में one child policy लाया था यानि कि एक couple एक से ज़्यादा बाच्चा नहीं ले पाएगा अगर लेगा तो उस family को government से जितना ज़्यादा facilities और अलाग सा benefit मिलता है उसा बंद हो जाएगा लेकिन इंडिया ने यहाँ पे दूसरा रास्ता चुना था इंडिया यहाँ पे social awareness शुरू किया था लोगों को समझाने में लगे कि कैसे छोटा family होने से उनके लिए benefit रहेगा दोस्तो एक government का बहुत popular tagline है population control को लेके जो हम लोग कभी ने कभी जरूर सुने है कि हम दो हमारा दो तो इस type का campaign और social awareness के थ्रूँ इंडिया ने कोशिश किया था population को control करने के लिए लेकिन दोस्तो 2016 आते आते चाइना ने ये रियालाइस किया कि चाइना का population बहुत ज़्यादा घड़ चुका है और चाइना उस समय one child policy को खतम करके two child policy लाया था दोस्तो एक estimates ये बताता है 1980 से लेके 2016 तक चाइना ने 40 क्रोड़ babies को जनम देने से रोका था यानि कि आगा चाइना में one child policy नहीं रहता तो चाइना का population आस चलिस करोड़ ज़्यादा होता दोस्तो आज मैं इस बात को इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि लास्ट कुछ दिनों के अंदर दो बहुत important चीज़े समने आये दोस्तो एक तो इंडिया का present TFR है 2 और यह data कुछ दिन पहले NFHS National Family Health Survey ने publish किया था दोस्तो नॉर्मल ही मना जाता है कि 2.1 एक standard TFR है अगा TFR 2.1 रहेगा इसका मतलब एक country का या फिर एक state का जो population है वो stabilized हो गया इसका मतलब है जिस तेजी से aging population ग्रो करेगा उसी तेजी से newborn भी होगा तो population stabilized हो गया लेकिन अगा 2.1 से नीचे रहता है TFR तो इसका मतलब धिरे धिरे उस country का population घटेगा तो इंडिया का population अभी 2 है इसका मतलब यह आप कह सकते है कि almost stabilized ही है और दोस्तो दूसरा बात ही है कि चाइना ने अब three chart policy को launch कर दिया यह देखते हुए कि चाइना का aging population बहुत तेजी से बर रहे है और चाइना का एक newspaper ने यह दवा किया कि चाइना का present TFR 1.3 जो बहुत ही कम है इसका मतलब दोस्तो यह भी हो सकते है कि कुछ साल बात चाइना में जो factories है हुआ पर काम करने के लिए manporn ना मिले क्यूंकि हम सब जानते है कि चाइना एक manufacturing giant है तो वह आपे factories में काम करने के लिए बहुत सरा आद्मी चाहिए तो अगर population धीरे-धीरे घड़ जाएगा तो वह आपे काम करने के लिए लोग नहीं मिलेगा और इसलिए चाइना ने अभी three child policy को समने लाए है दुस्तों दुनिया में अभी भी बहुत सरा countries है जहाँ पे TFR अभी भी बहुत हाई है खस करके अफ्रिका में Niger का TFR अभी 7 है कॉंगो का TFR अभी 6 है ये सब country अज उस जगा पे है जहाँ पे इंडिया 37 सल पहले था दुस्तों अभी कमेंट करके बतेए अपको क्या लगते है इंडिया को population control भी लाना चाहिए या नहीं